राकी इन समय में राजा अपने शत्रू पर विजय प्राप्त करने के बाद किसी न किसी मारत का निर्माड करवाते थे इन मारतों का निर्माड इसलिए करवाय जाता था ताकि आने वाली पीड़ी इन विजय स्मारकों को देखकर अपनी शत्रू पर हुई जीत को याद कर सके ऐसा ही एक विजय स्मारक चित्वलगड के लिए में बना हुआ है इस स्मारक का नाम है विजय स्थम्ब विजय स्थम्ब एक विशाल स्थम्ब है जिसमें बहतरी नकासी की गई है विजय स्थम्ब 112 फुट उची तथा 30 फुट चौड़ी नो मंजला इमारत है विजय स्थम्ब को मेवाड के महराजा राणा कुम्बा ने मेहमूत खिलजी की मालवा और गुजरात सेना की विजय पर स्मारक के रूप में 1446 इसमी में बनवाना शुरू किया था जो की आठ साल बाद 1448 ने मनकर तैयार हो गया था विजय स्थम्ब हिंदू स्थापत शैली इवं बारीक कारीगरी का उसक्रस्ट उधरन माना जाता है जो नीचे से चोड़ा बीच में सकरा इवं उपर से पना चोड़ा डमरू के आकार का है इसमें उपर तक जाने के लिए 158 सीडियां बनी होई है इस स्थम्ब के आंतरिक तता बाव भागू पर भारती देवी देवताओं अर्धनार्यूसर, उम्मा महिस्वर, लक्ष्मी नारायन, ब्रह्मा, तावित्तरी, हरीहर, प्रितामय विजुनू के विविन अवतारों तथा रामाय डेवं माह भारत के पात्रों की सैगड़ों म अद्क्रीर है